जय हिंद, जय भारत साथियों, मैं हूं अजीत फौजी सुंगरपुरिया। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Om sports academy Tosham. दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक uhq इनरोलमेंट के बारे में, जो कि बहुत बड़ी भर्ती है और हर बंदा इसमें जाना चाहता है और बहुत बड़ा सेंटर है ये। ये आर्मर्ड कोर रेजिमेंट का सेंटर है। ये अहमदनगर में armoured corps centre and school Ahmednagar headquarter है और अहमदनगर महाराष्ट्र में दोस्तों, पूना के पास। यहाँ पर दो सेंटर, एक एम आई आर सी सेंटर है और एक अहमदनगर सेंटर, आर्मर्ड का सेंटर जिसको बोलते हैं। दोस्तों, यहाँ पर uhq इनरोलमेंट रैली होनी है, जो कि रिक्रूटिंग ईयर 2021-22 के लिए कंडक्ट की जाएगी। ये जो रैली है अब 13 सितंबर 2021 से 29 सितंबर 2021 के अंदर आर्मामेंट रेजिमेंट के द्वारा की जाएगी। और ये जो भर्ती है ये बीटीआर के अंदर होएगी, बेसिक ट्रेनिंग रेजिमेंट अहमदनगर में। ये armoured corps centre and school की बहुत सी यूनिट है वहाँ पर, जैसे डीएमआर है, बीटीआर है, एएनडी है, आर्मामेंट है, ऑटो है। तो इस प्रकार से जो ये भर्ती है एएनडी के द्वारा की जाएगी, एएनडी रेजिमेंट के द्वारा, और ये बीटीआर में भर्ती की जाएगी। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि सोल्जर क्लर्क एसकेटी, सोल्जर क्लर्क जीडी और सोल्जर ट्रेडमैन, तीन ही कैटेगरी की भर्ती होती है यहाँ पर, और ये तीनों रिलेशन की कैटेगरियाँ हैं। यहाँ पर ध्यान दें मेरे भाई, ये ओपन भर्ती नहीं है, ये रिलेशन के बच्चों की भर्ती है, वो भी वन सन और रियल ब्रदर, वन ब्रदर, उनकी भर्ती है यहाँ पर। और जो अडॉप्टेड सन है वो भी यहाँ पर जा सकते हैं, जो लीगली गोद लिए गए हैं यहाँ पर जा सकते हैं, तो उनकी भर्ती है दोस्तों ये। और अनमैरिड कैंडिडेट के लिए भर्ती होती है। मैरिड सिर्फ एक ही कंडीशन में यहाँ पर भर्ती हो सकता है कि जिसने कोई विधवा से शादी कर रखी हो, वही मैरिड आदमी भर्ती देख सकता है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको बता दें, ये भर्ती है जो आर्मामेंट रेजिमेंट के द्वारा की जाएगी। ये भर्ती बेसिक ट्रेनिंग रेजिमेंट बीटीआर अहमदनगर में, जो कि औरंगाबाद रोड पर है, वहाँ पर कंडक्ट की जाएगी। दोस्तों, यहाँ पर सोल्जर जीडी के लिए जो एज कट ऑफ है वो 1 अक्टूबर 2000 से लेकर 1 अप्रैल 2004, साढ़े सत्रह से इक्कीस साल उम्र सोल्जर जीडी के लिए। और यहाँ पर सोल्जर जीडी में किसी भी सेंटर के रिलेशन के बच्चे यहाँ पर जा सकते हैं, अच्छा मौका है। दूसरा सोल्जर ट्रेडमैन और सोल्जर क्लर्क एसकेटी के लिए एज कट ऑफ है वो 1 अक्टूबर उन्नीस सौ अठानवे से 1 अप्रैल 2004, साढ़े सत्रह से तेईस साल उम्र है यहाँ पर। और ये म्यूजिशियन वाले ट्रेडमैन में ही आते हैं, उनके लिए भी यही उम्र है। और जो स्पोर्ट्समैन के बच्चे हैं वो सिर्फ जीडी में ही भर्ती देख सकते हैं दोस्तों, साढ़े सत्रह से इक्कीस साल। वो ट्रेडमैन या क्लर्क में भर्ती नहीं देख सकते स्पोर्ट्स से, यहाँ पर ये ध्यान देना दोस्तों।
तीन ट्रेड की भर्ती होगी, सोल्जर, क्लर्क, एसकेटी। यहाँ पर सिर्फ आर्मड कोर रिलेशन के बच्चे ही, जिनका की रिलेशन संबंध सर्टिफिकेट कवचित कोर केंद्र and school Ahmednagar, armoured corps centre and school का जिसके पास रिलेशन है, वही बच्चा क्लर्क की भर्ती देख सकता है। क्लर्क की भर्ती के लिए आपको पता है हर सब्जेक्ट के अंदर 50 नंबर और हाल 60% नंबर होने चाहिए और मैथ, अकाउंट्स या बुक कीपिंग में से एक सब्जेक्ट होना निहायत ज़रूरी है। इस प्रकार से प्लस टू पास बच्चा यहाँ पर सोल्जर, क्लर्क, एसकेटी की भर्ती देख सकता है। उसके अलावा सोल्जर जीडी के लिए आपको पता है टेंथ पास होना चाहिए, लगभग हर सब्जेक्ट में 40 नंबर और हाल 45% नंबर हों। और सोल्जर ट्रेडमैन जो कि आठवीं पास और दसवीं पास दो प्रकार के होते हैं, तो यहाँ पर इनकी भर्ती की जाए। ये सभी रिलेशन के बच्चे हैं। इसमें सोल्जर जीडी के लिए एक बात और ध्यान देने वाली है, यहाँ पर सोल्जर जीडी के लिए किसी भी रिलेशन का बच्चा भर्ती देख सकता है, किसी भी सेंटर का रिलेशन है उसके पास में, जिसकी उम्र साढ़े सत्रह से इक्कीस साल है, दसवीं पास है, वो यहाँ पर भर्ती देख सकता है सोल्जर जीडी के लिए। और उसके लिए अच्छा मौका भी है यहाँ पर अदर वालों के लिए भी। यहाँ पर बड़ा सेंटर है, वैकेंसियाँ बहुत आती हैं, तो जो भी लड़के मेरे भाई सौ का फिजिकल निकाल देंगे, अच्छा टेस्ट करेंगे, यहाँ पे सिलेक्शन के पूरे पूरे चांस हैं अदर के लिए। उसके अलावा बता दें सोल्जर ट्रेडमैन के लिए, तो सोल्जर ट्रेडमैन में तो अदर का कोई ज़्यादा चांस नहीं रहता क्योंकि लिमिटेड वैकेंसी होती हैं और यहाँ पर ज़्यादातर तो फादर के रिलेशन के और अहमदनगर सेंटर के ही बच्चे ज़्यादातर सेलेक्ट होते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों दो कैटेगरी और ओपन रिलेशन भर्ती है यहाँ पर। आउटस्टैंडिंग, जो भी आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्समैन है वो यहाँ पर जा सकते हैं, वो किसी भी स्टेट से, किसी भी जाति से हों, भारत के किसी भी राज्य से हों, जो दसवीं पास हों। उसके अलावा जिनके पास गेम का सर्टिफिकेट हो जो कि स्पोर्ट्स मंत्रालय, खेल मंत्रालय के द्वारा यूथ अफेयर्स का हो, तो यहाँ पर ये जा सकते हैं। यूनिवर्सिटी कॉलेज के हों, जो सरकारी सर्टिफिकेट होते हैं, जो ग्रेडेशन वाले, यहाँ पर वो सभी चलेंगे, तो जा सकते हैं यहाँ पर बच्चे अहमदनगर में। जो गेम किस किस की होंगी इसके बारे में आप हमें वो कर देना, व्हाट्सएप वगैरह कर देना, कमेंट्स कर देना, हम आपको भेज देंगे किस किस गेम की भर्ती होनी है यहाँ पर, तो मैं हम बता देंगे आपको। बाकी जो गेम वाले बच्चे हैं ओपन कैटेगरी यहाँ पर जा सकते हैं, किसी भी स्टेट का बच्चा दसवीं पास स्पोर्ट्समैन के लिए। उसके अलावा म्यूजिशियन के लिए होती है ट्रेडमैन में भर्ती, ये भी ओपन कैटेगरी होती है। इसके लिए साढ़े सत्रह से तेईस साल उम्र है, दसवीं पास हो और म्यूजिशियन की कोई भी इंस्ट्रूमेंट गाना या बजाना जानता हो तो यहाँ पर भर्ती में जा सकता है, तो उनके लिए भर्ती की जाएगी ये।
तो ये भर्ती कन्फर्म है दोस्तों, आपको बता दें जो भी मेरे भाई हैं इस भर्ती में पक्का जाएं, यहाँ पर चांसेस हैं खास करके स्पोर्ट्समैन के लिए, म्यूजिशियन के लिए, उसके अलावा सोल्जर जीडी के लिए, अदर वालों के लिए। यहाँ पर जो भी भाई हैं यहाँ पर भर्ती में जाएं, अपना लक आजमाएं, भर्ती होनी है, सेंटर बहुत बड़ा है, आपको बता दें, ठीक है। इसके लिए एज वेरिफिकेशन के लिए बता रखा है दोस्तों, तीन सौ छियासठ दिन से ज़्यादा का बर्थ सर्टिफिकेट, मार्कशीट और रिलेशन के अंदर फ़र्क नहीं होना चाहिए। उसके अलावा आपको बता दें पॉलिसी बता रखी इसमें परमानेंट बॉडी टैटू नहीं होना चाहिए कोई भी। उसके अलावा एनसीसी कार्ड होल्डर हैं, जो स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट हैं विल वेरीफाइड. पहले जो भी एनसीसी के हों या स्पोर्ट्स के बच्चे, उनका पहले वेरिफिकेशन आता है दोस्तों, उसके बाद ही वो कॉमन एंट्रेंस एग्जाम में बैठ सकते हैं, रिटन टेस्ट में वही बच्चे बैठेंगे जिनके पास, जिनका वेरिफिकेशन हो जाएगा। तो ये ध्यान दें, आप फर्जी सर्टिफिकेट ना लेकर जाएं, रिलेशन बनवा कर लेकर जाएं। रिलेशन रिकॉर्ड का होना चाहिए, जो फादर का रिलेशन है उसके बीस अंक मिलते हैं जीडी में, चाहे वो किसी भी उसका हो, सेंटर का हो, लेकिन फादर का रिलेशन को नंबर लागू होते हैं। हाइट वेट चेस्ट की भी छूट होती है, आपको बता दें। तो इस प्रकार से आप ले सकते हो ये छूट वगैरह फादर के रिलेशन की। और जो रिलेशन है वो वाटर मार्क्स वाला होना चाहिए जिसके अंदर, और सभी रिकॉर्ड रिलेटेड रिकॉर्ड से रिकॉर्ड द्वारा प्रमाणित हो, वो रिकॉर्ड अफसर के साइन होने चाहिए। और आजकल क्या है, फोटोग्राफ्स भी उसके ऊपर फॉर्मेट है लागू, तो फोटोग्राफ ज्वाइंट फोटोग्राफ हो फादर के साथ में, फादर की पूरी डिटेल हो उसके ऊपर। तो इस प्रकार से जो भी खेल वाले बच्चे हैं, खास करके स्पॉन्सर रेजिमेंटों से बनवा कर लेकर जाएं खेल वाले बच्चों के लिए, जिनका नहीं भी बनता तो अहमदनगर में क्या है वहाँ पर रिकॉर्ड बना देते हैं, अहमदनगर में सेंटर बना देता है अपने आप स्पॉन्सर, तो जो बना ले के ले जाएं उनके लिए प्रायोरिटी रहती है, वो उसी रेजिमेंट में जाएंगे स्पोर्ट्समैन, जिस रेजिमेंट का वो लेकर जाएंगे स्पॉन्सर। इस प्रकार से दोस्तों आपको बता दें मेडिकल के कुछ इश्यूज बताए गए हैं। तो इस प्रकार से पूरी भर्ती का शेड्यूल है हमारे पास आ चुका है, ये भर्ती कन्फर्म है। जो भी भाई भर्ती में जा रहे हैं वो यहाँ पर अपनी अच्छी तैयारी करके जाएं, यहाँ पर चांसेस बहुत ज़्यादा हैं दोस्तों। मैं आपको पूरा शेड्यूल भी बताऊंगा ये भर्ती का, आ, किस दिन किसकी भर्ती है। हमारा वीडियो आखिर तक देखें। जो भी मेरे भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों आपको बता दें तेरह सितंबर दो हज़ार इक्कीस से भर्ती शुरू होने वाली है और भर्ती की साइट आपको बता दी गई, औरंगाबाद रोड के ऊपर है बीटीआर बेसिक ट्रेनिंग रेजिमेंट, वहाँ पर होएगी ये भर्ती।
ठीक है दोस्तों, तेरह सितंबर से शुरू हो रही है। ये पूरा जो चार्ट है आप स्टेट वाइज है, आप देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, Telegram Channel को ज्वाइन करो। हमारे Telegram Channel पे सारी पीडीएफ अवेलेबल है हर प्रकार की भर्ती की, और आप हमें व्हाट्सएप करो, हम भेज देंगे। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप हमें फ़ोन भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से पूरा शेड्यूल इसमें बता रखा है स्टेट वाइज। यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देने वाली दोस्तों, जो बार बार पूछेंगे आप लोग कमेंट्स करके कि गेम की भर्ती कब से है, तो सभी स्टेटों के लिए, पूरे भारत के सभी राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के लिए, सभी कास्ट के बच्चों के लिए, गेम के स्पोर्ट्समैन के बच्चों के लिए अंडर पीटीओ जो फिजिकल का जो स्पोर्ट्स का अफसर होता है, फिजिकल ट्रेनिंग अफसर, उसके अंडर आपकी ट्रायल चलेंगी तेरह तारीख से। तेरह सितंबर 2021 को आपकी स्क्रीनिंग होएगी, आपके डॉक्यूमेंट चेक किए जाएंगे, आपकी ट्रायल ली जाएंगी। और उधर ही साइड में वहाँ पर जो म्यूजिशियन के लिए जो भर्ती जा रही है वो अंडर एसी डिपो, क्योंकि एसी डिपो के अंदर सेंटर के अंदर यहाँ पर बैंड पार्टी है, तो वहाँ पर बैंड पार्टी के द्वारा जो म्यूजिशियन वाले बच्चों हैं उनकी ट्रायल ली जाएगी। तो यहाँ पर जो म्यूजिशियन और स्पोर्ट्समैन के बच्चों के लिए तेरह सितंबर को ही सभी सभी Z R O, A R O, सभी पूरे भारत के राज्यों के लिए ये भर्ती तेरह से ही शुरू हो रही है। उसके अलावा रिलेशन के बच्चे भी जो भी तेरह और चौदह सितंबर को आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, अंडमान निकोबार ग्रुप यूटी, उसके बाद पांडिचेरी, ये सभी के भी जो भी हैं यहाँ पर बच्चे सभी चेन्नई के अंदर जो भी आ रहे हैं, तो सभी बच्चे यहाँ पर तेरह चौदह को जाएं। पंद्रह सोलह को पंजाब, जम्मू कश्मीर, आसाम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा, इनके लिए। सत्रह और अठारह को हरियाणा, हिमाचल, चंडीगढ़, दिल्ली, गुरुग्राम, फरीदाबाद, मेवात, पलवल, सभी आईआरओ और जो है अम्बाड़ा, जेडआरओ, इन सभी के बच्चों की भर्ती यहाँ पर की जाएगी। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा अगले आपको बता दें कि 20 से लेकर के 22 तक उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, कर्नाटका, केरला, उसके बाद लक्षद्वीप और यहाँ पर इनकी भर्ती की जाएगी, जो कि लखनऊ और बेंगलोर के लिए आ रहे हैं। उसके बाद 23 से लेकर के 25 तक मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा, दमन दीव, दादर नगर हवेली, पुणे, ये जो साउथ के हैं जो भी हैं, पूना के अंडर जो आते हैं, ये सभी इनकी भर्ती की जाएगी। सत्ताईस से लेकर उनतीस सितंबर तक राजस्थान, उड़ीसा, सिक्किम, वेस्ट बंगाल और भी जो बच गए, जो सभी इंट कोर के जो आते हैं, उनके लिए यहाँ पर भर्ती की जाएगी। और ये भर्ती सभी ट्रेड की उसी दिन ही होगी, चाहे वो क्लर्क का हो, जीडी का हो, ट्रेडमैन का हो, जो स्टेट बता दी, जो प्रोग्राम बता दिया, उसी दिन सभी ट्रेड की भर्ती की जाएगी। यहाँ पर आपका पीएफटी, पीएमटी, मेडिकल सभी चीज़ें साथ साथ में शुरू हो जाएंगी। खास करके बस यही है कि गेम के और म्यूजिशियन के बच्चे तेरह तारीख को पहुंच जाएं अहमदनगर में। मैंने आपको बता दिया दोस्तों कि यहाँ पे भर्ती तीन ट्रेड की है, जो रिलेशन की है, दो ट्रेड ओपन है यहाँ पर, वो जो दो दो ट्रेड है स्पोर्ट्समैन है और म्यूजिशियन है, ओपन भर्ती है सभी का। तो आप दोस्तों यहाँ पर जाएं, बहुत बड़ा सेंटर है और मौका है आप लोगों के लिए यहाँ पर। जय हिंद, जय भारत साथियों।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें।